तहसील के वासी निवासी व्यक्ति ने अपनी ही पुत्री पर शक करते हुए सजा देने हेतु उसके गुप्तांग पे कपास के फाई में पेट्रोल लगाकर सजा देने की घटना डेढ़ माह बाद कल उजागर हुई।
पुत्री द्वारा भिवापुर पुलिस में शिकायत दर्ज करने पर पुलिस ने आरोपी पिता को हिरासत में ले लिया है। मिली जानकारी के अनुसार तहसील के वासी निवासी सत्रह वर्षीय कक्षा बारहवीं की छात्रा है और चिमूर तहसील के ग्राम खरसंगी में वह किराए के मकान में निवास कर रही है। डेढ़ माह पूर्व आरोपी पिता गजानन शेंडे ने उसे किसी हम उम्र युवक से बात करते हुए देखा। इसी बात पर शक करते हुए उससे दोबारा संपर्क नहीं रखने की बात पर पिटाई की और गुस्से में उसके गुप्तांग पर कपास में पेट्रोल लगा दिया, जिससे उसे तत्काल तो कोई तकलीफ नहीं हुई, लेकिन डेढ़ माह बाद उसी अंग के आसपास काले दाग दिखाई देने से वह अपनी मां के साथ इलाज के लिए चिमूर स्थित अस्पताल गई। वहां चिकित्सक ने चिकित्सा के दौरान पूछने पर पिता के द्वारा किए गए कृत्य की बात उजागर हुई। इसके बाद घटना की जानकारी पुलिस में दे दी गई कि फरियादी पुत्री की शिकायत पर भिवापुर पुलिस ने पिता गजानन शिंदे पर धारा तीन सौ चौवन ए, तीन सौ चौवन बी, तीन सौ तेईस, पाँच सौ छह और पॉस्को कानून के तहत गिरफ्तार कर आज एक दिन की पुलिस कस्टडी ले ली है। कल उसे nagpur अदालत में पेश किया जाएगा। थानेदार महेश भोटेकर के मार्गदर्शन में पीएसआई प्रकाश चंगोले और अधिक जांच कर रहे हैं। भिवापुर से INBCN के राम वाघमारे की रिपोर्ट।